Hello friends, good evening. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है बहुत ही अच्छे होंगे। आज की इस क्लास में हम बात करने वाले हैं NDA परीक्षा 2024 के लिए। NDA परीक्षा जो 2024 अप्रैल माह में होगी, उसके लिए आज हम यहाँ पर बैच अनाउंसमेंट की बात करेंगे। साथ ही बात करेंगे कि जो लोग एकदम नए हैं, जो फर्स्ट टाइम NDA एग्ज़ाम को देंगे, उनको NDA की संपूर्ण जानकारी जो है इस क्लास में मिलने वाली है। जो स्टूडेंट्स NDA की तैयारी कर रहे हैं, एक बार फिर सुन लीजिए आप, जो स्टूडेंट NDA की तैयारी कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स के लिए अप्रैल माह में जो NDA का पेपर होगा उसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको इस छोटी सी क्लास में मिलने वाली है। सिर्फ 10 मिनट की इस क्लास में NDA की पूरी रूपरेखा मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, हम जिस एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं वो है name of exam national defence academy, it means NDA. Short में इसको क्या बोल रहे हैं हम? NDA. फुल फॉर्म होती है नेशनल डिफेंस एकेडमी, राष्ट्रीय रक्षा अकादमी। और एग्ज़ाम कंडक्टिंग बॉडी, इस एग्ज़ाम को कौन कराता है? यूपीएससी। ये जो भारत की जो है लोक सेवा आयोग जो है वो इस कंडक्ट को, इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराती है। यूपीएससी जो है इस एग्ज़ाम को कंडक्ट कराती है। जैसे अलग-अलग स्टेट की जो वहाँ की लोक सेवा आयोग हैं वैसे परीक्षा कराते हैं, तो देश की एक यूपीएससी है वो इस परीक्षा को कंडक्ट कराती है। ठीक है। Frequency of NDA exam, frequency का मतलब साल में कितने बार ये पेपर होता है? Two times in a year, साल में दो बार ये परीक्षा होती है, एक सितंबर में और एक अप्रैल में। तो सितंबर में अभी एग्ज़ाम हुआ था, जिन स्टूडेंट ने एग्ज़ाम दिया और वो सफल नहीं हो पाए किन्हीं भी कारणों से, तो अप्रैल के लिए आप लोग कमर कस लीजिए, पूरी रूपरेखा समझ लीजिए और उसके अकॉर्डिंग आपको तैयारी करवाई जाएगी। और इसी चैनल पर एकदम फ्री तैयारी करवाई जाएगी आपको, एकदम निःशुल्क। पूरा का पूरा जो बैच है वो इस यूट्यूब चैनल पर आपको फ्री करवाऊंगा मैं, लेकिन मैं आपको सिर्फ इंग्लिश की तैयारी कराऊंगा। अ, मेरा सब्जेक्ट इंग्लिश है, तो इंग्लिश से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स हैं, हम NDA में जितने भी NDA में, अ, इंग्लिश से रिलेटेड टॉपिक हैं वो सब आपको एकदम निःशुल्क कराए जाएंगे। डेली उसकी क्लास आपको मिलेगी इसी चैनल पर, वो भी एकदम फ्री। तो साल में दोस्तों दो बार ये NDA का एग्ज़ाम होता है, सितंबर में और अप्रैल में। स्टार्टिंग से अगर हम वापस बात करें कि नेम ऑफ एग्ज़ाम, किस एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं हम? NDA एग्ज़ाम की बात कर रहे हैं और फुल फॉर्म होती है नेशनल डिफेंस एकेडमी। और जो you, UPSC है वो इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करवाता है। आयोजित कौन कराता है? यूपीएससी करवाता है।
ठीक है। और फ्रीक्वेंसी ऑफ NDA exam की बात करें तो साल में दो बार एनडीए का एग्ज़ाम होता है। उसके बाद आगे की हम बात करते हैं तो और थोड़ी सी जानकारी अगर इसमें देखें तो यहाँ पर इस स्लाइड पर फोकस कीजिए। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है? सिलेक्शन प्रोसेस है इसका रिटन टेस्ट होता है और उसके बाद एसएसबी होता है। एसएसबी एक टाइप के इंटरव्यू होता है और जिसमें छः सात दिन आपकी ये प्रोसेस चलती है एसएसबी की, और रिटर्न पास करने वाले बच्चे ही एसएसबी में एंट्री करते हैं। और एसएसबी में सेलेक्ट होने के बाद मेडिकल फिजिकल के बाद आपको जो है, लेफ्टिनेंट बनने का मौका मिलता है। भारतीय वायुसेना हो या भारतीय थल सेना हो या भारतीय जल सेना हो। मोड ऑफ एग्ज़ाम की बात करें तो ये एग्ज़ाम ऑनलाइन नहीं होता, ये एग्ज़ाम ऑफलाइन होता है, ठीक है। पेपर पेन जो पैटर्न होता है उस पर ऑफलाइन होता है, ऑनलाइन नहीं होता, यानी कि पेन एंड पेपर मोड, इसको पेन एंड पेपर मोड कहते हैं या पेपर एंड पेन मोड कहते हैं। Total papers in NDA exam जो होते हैं, एनडीए का जो आप एग्ज़ाम देते हो टोटल कितने एग्ज़ाम्स होते हैं, ठीक है। इसमें टोटल सब्जेक्ट की बात कर ले चाहे मैथमेटिक्स और गेट, ठीक है, ये दो जनरल एबिलिटी टेस्ट बोलते हैं इसको, और एक मैथ टेस्ट। गेट की फुल फॉर्म क्या है? General ability test. तो मैथमेटिक्स और गेट दो पेपर होते हैं यहाँ पर, एक तो मैथ का और एक गेट का। ये दोनों पेपर मिलाकर 900 नंबर के होते हैं, जिसमें से 300 नंबर का तो आपका मैथ का पेपर होता है और 600 नंबर का आपका गेट का पेपर होता है। अब गेट में क्या क्या आता है? गेट में जो है हम इंग्लिश भी पढ़ते हैं, गेट गेट में जो है जनरल साइंस आती है, जीके आता है, ये सारी चीज़ें जो है गेट के तहत हम पढ़ते हैं। जीके, जनरल साइंस और इंग्लिश, ये सब गेट के तहत आता है। और मैथमेटिक्स का पेपर जो होता है वो 300 नंबर का होता है। इलेवन ट्वेल्थ की जो है मैथ, एडवांस मैथ जो है इसमें वो आती है। और उसके बाद हम बात करें टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस की, तो मैथमेटिक्स के जो क्वेश्चन होते हैं ना वो 120 क्वेश्चन होते हैं। मैथमेटिक्स के क्वेश्चन 120 के होते हैं और जो गेट के क्वेश्चन होते हैं वो ए डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं। नेगेटिव मार्किंग जो है मैथमेटिक्स में तो 0.83 होती है और गेट में 1.33 होती है। एग्ज़ाम ड्यूरेशन की बात करें तो मैथमेटिक्स के लिए आपको ढाई घंटे मिलते हैं, ऐसे ही गेट के लिए भी आपको ढाई घंटे मिलते हैं। ये टोटल नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस की बात हो गई, 120 क्वेश्चन मैथमेटिक्स के और 150 क्वेश्चन किसके होते हैं, गेट के। नेगेटिव मार्किंग की बात करें तो 0.83 ये तो मैथमेटिक्स के लिए नेगेटिव मार्किंग है और 1.33 ये गेट के लिए आपकी नेगेटिव मार्किंग है। मैथमेटिक्स का समय भी ढाई घंटे है और गेट का भी ढाई घंटा है, दोनों पेपर के बीच में कुछ ब्रेक अपन को मिलता है। तो ये दोस्तों पूरी कहानी थी किसकी, NDA exam की। जो लोग NDA exam की तैयारी कर रहे हैं, अप्रैल में आगे पेपर आएगा, उसके लिए इंग्लिश की जितने भी टॉपिक हैं, इंग्लिश के जितने भी टॉपिक हैं वो मैं आपको इस चैनल पर कराऊंगा। डेली इसकी एक क्लास आपके सामने उपस्थित होगी। तो आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि समय पर आपको क्लास का नोटिफिकेशन मिले और आप उस नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग क्लास को अटेंड करें। सिलेबस कंप्लीट होने के बाद हम जो है एनडीए में जो इंग्लिश के क्वेश्चन आते हैं उसके पूरे पेपर पैटर्न के आधार पर बहुत सारे क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस हम लोग इसी चैनल पर दोस्तों करेंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन को दबाएंगे ताकि समय पर आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे और आप क्लास को ध्यानपूर्वक लें और अपने एनडीए की परीक्षा पास करने के सपने को साकार करें। तो मिलते हैं अगली क्लास में। ये छोटी सी जानकारी थी आपके लिए एनडीए एग्ज़ाम के लिए। मैं उम्मीद करूंगा कि आप इस क्लास को ज्वाइन करेंगे। अप्रैल 2024 में जो एनडीए का पेपर होगा उसको आप क्लियर करेंगे। Best of luck. तो जल्दी से ये क्लास आयोजित होगी इसी चैनल पर, आपको ज्वाइन करना है और पेपर को पास करना है। ओके दोस्तों, क्लास में मिलते हैं। नमस्कार।